दोस्तों आज की इस वीडियो में हम कंपेयर करेंगे मोटोरोला के एकदम हाई एंड फ्लैगशिप फ़ोन से, जो कि है मोटोरोला एज थर्टी अल्ट्रा, और इसको हम कंपेयर करने वाले हैं टेक्नो के फ्लैगशिप फ़ोन से, जो कि है Tecno Phantom X two. आज की इस वीडियो में मैं एकदम डिटेल में कंपेयर करने वाला हूं, तो अगर आपको मेरा पॉइंट ऑफ व्यू जानना है तो फिर आप लोग वीडियो में एंड तक की बने रह सकते हैं, क्योंकि इस वाले वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप गाइड करने वाला हूं। दोस्तों latest unboxings and tech related videos देखने के लिए मेक श्योर के चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। हम लोग यहाँ पे वीडियो की स्टार्टिंग करते हैं इसके डिस्प्ले से। टेक्नो में आपको सिक्स पॉइंट एट इंचेस का काफ़ी बड़ा सा आपको डिस्प्ले मिल जाता है। बाकी मोटोरोला का जो डिस्प्ले वो एक नॉर्मल साइज के साथ में आता है, six point six seven inches का है। दोनों फुल एच डी है, एमोलेड पैनल आपको देखने को मिल जाएगा। अब आपका यहाँ पे मोटोरोला में एक पी ओलेड वाला एक टर्म है, उस पर आपका ध्यान जा रहा होगा। देखिए ज़्यादा टेक्निकल होने की जरूरत नहीं है यहाँ पे, क्योंकि ये टर्म एकदम सिंपल है। आप चाहे तो एमोलेड ले लीजिए, ओलेड ले लीजिए, पी ओलेड, जी ओलेड जितने भी आते हैं सब में कलर्स आपको काफ़ी पंची देखने को मिलेंगे। हाँ, हालांकि मैंने Samsung S twenty one F E को आईफोन थर्टीन प्रो के साथ मैंने कंपेयर किया था, दोनों ही फोन्स में एमोलेड पैनल है, सैमसंग के ही पैनल है, लेकिन फिर भी जो जो आईफोन की जो ट्यूनिंग होती है वो थोड़ी सी अलग होती है। उसमें कलर्स आपको इतने पंची देखने को नहीं मिलेंगे, काफ़ी नॉर्मल से कलर देखने को मिलेंगे। लेकिन बाकी जितने भी एंड्रॉयड फ़ोन है जिसमें एमोलेड या तो ओलेड पैनल होता है, उसमें आपको पंची ही कलर देखने को मिलते हैं। बाकी यहाँ पे स्क्रीन रिफ्रेश रेट में आपको टेक्नो में हंड्रेड एंड ट्वेंटी हर्ट्ज का मिल जाता है, मोटोरोला में आपको वन फोर्टी फोर हर्ट्ज का मिल जाएगा। दोनों ही काफ़ी स्मूथ होने वाले हैं, गेमिंग आपकी काफ़ी अच्छे से करा देंगे। लेकिन फिर भी हाँ, अगर आपको एकदम हाई एंड वाली अगर आपको स्मूथनेस अगर आपको चाहिए हो तो फिर वो मोटोरोला वाली होने वाली है। बाकी ब्राइटनेस में टेक्नो में थोड़ा सा कॉस्ट कटिंग की गई है, यहाँ पे सेवन हंड्रेड निट्स की है, और मोटोरोला में आपको यहाँ पे टू हंड्रेड फिफ्टी निट्स की मिल जाती है, और रिजल्ट आपके सामने है। तो यहाँ पे जितने ज़्यादा निट्स होते हैं उतना ही ज़्यादा डिस्प्ले यहाँ पे ब्राइट रहने वाला है। तो ब्राइटनेस के मामले में डेफिनेटली मोटोरोला वाला फ़ोन काफ़ी सही रहेगा। बाकी दोनों में आपको एच डी आर टेन और डॉल्बी विजन जैसे कुछ प्रीमियम फीचर्स भी मिल जाते हैं, जिसके थ्रू आपको कलर्स और भी ज़्यादा अच्छे मिल जाएंगे। लेकिन दोनों ही फ़ोन्स में एक और बहुत अच्छा फीचर है, वो है यहाँ पे इनका कर्व्ड पैनल। दोनों ही फ़ोन्स में आपको कर्व डिस्प्ले मिल जाता है, और कर्व डिस्प्ले का यूज़ करने का एक्सपीरियंस काफ़ी कमाल का होता है। तो अब अगर हमको यहाँ पे दोनों फ़ोन्स में से एक फ़ोन अगर चूज़ करना हो डिस्प्ले को लेकर के, तो वो मेरे हिसाब से होने वाला है मोटोरोला। देखिए यहाँ पे दोनों डिस्प्ले के दोनों दोनों ही फ़ोन के डिस्प्ले काफ़ी अच्छे हैं नो डाउट, लेकिन यहाँ पे जो मोटोरोला वाला जो फ़ोन है इसकी ब्राइटनेस काफ़ी अच्छी, स्क्रीन रिफ्रेश रेट इसका काफ़ी अच्छा है। हालांकि प्रोटेक्शन में थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज़ किया गया है, लेकिन अच्छा डिस्प्ले वाला फ़ोन मेरे हिसाब से मोटोरोला वाला ही फ़ोन होने वाला है। इसके बाद अगर यहाँ पे बात की जाए चिपसेट की, दोनों ही चिपसेट यहाँ पे बिल्कुल टक्कर की हैं, एक ही जैसी आपको परफॉर्मेंस निकाल के देगी। टेक्नो में आपको मीडियाटेक की तरफ से आने वाली डायमेंसिटी नाइन थाउजेंड मिल जाती है, और वही जगह मोटोरोला में आपको क्वालकॉम की तरफ से आने वाली Snapdragon eight plus gen one मिल जाएगी। दोनों फोर एन एम पे बेस्ड है, तो काफ़ी ज़्यादा आपको बैटरी का बैकअप मिल जाएगा। एंटुटू स्कोर भी आपको यहाँ पे दस लाख के ऊपर देखने को मिल जाते हैं, तो परफॉर्मेंस आपको एकदम दोनों में टॉप नॉच मिलने वाली है। लेकिन अगर हमको दोनों में से किसी एक को चूज़ करना हो तो वो मेरे हिसाब से होने वाला है मोटोरोला। देखिए यहाँ पे दोनों ही चिपसेट एकदम सिमिलर से ही परफॉर्मेंस देंगी आपको, एकदम गेमिंग परफॉर्मेंस आपको दोनों में हाई एंड मिलने वाली है। लेकिन यहाँ पे जो क्वालकॉम की जो चिपसेट होती है थोड़ी सी कॉस्टली होती है, थोड़ी सी महंगी होती है, और जो चीज़ थोड़ी सी महंगी होती है डेफिनेटली अपने साथ कुछ अच्छे फीचर्स लेकर के आती है।
तो ये भी मानना होता है लोगों का कि क्वालकॉम वाली चिपसेट यहाँ पे बहुत ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग होती है, आपको तीन चार साल भी अगर अपना फ़ोन यूज़ करना हो तो ये परफॉर्मेंस काफ़ी सही निकाल के दे लेती है। मीडियाटेक कुछ समय के बाद इनकी परफॉर्मेंस डाउन हो जाती है, ऐसा सुनने में आता है। इसके बाद अब बात की जाए अगर सॉफ्टवेयर की, तो आपको टेक्नो में हाई ओ एस मिलता है, ट्वेल्व वर्जन है, एंड्रॉइड ट्वेल्व पे बेस्ड है। और वही मोटोरोला में आपको कंप्लीट एक स्टॉक एंड्रॉइड वाला एक्सपीरियंस आपको मिलने वाला है, और जिसमें यहाँ पे मोटोरोला ने एक हार्डवेयर लेवल की सिक्योरिटी भी आपको यहाँ पे प्रोवाइड की है, जिसके थ्रू आपका जो डेटा है बहुत ज़्यादा आपका सिक्योर रहने वाला है। और बाकी यहाँ पे मोटोरोला ने ये भी प्रॉमिस किया कि आपको इसमें तीन साल के मेजर एंड्रॉइड अपडेट्स मिल जाएंगे, यानी कि एंड्रॉइड ट्वेल्व के साथ में आते हैं तो थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन सब मिल जाएंगे, और चार साल तक की आपको इसमें सिक्योरिटी अपडेट्स भी देखने को मिल जाएंगे। तो डेफिनेटली यहाँ पे सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस आपका मोटोरोला में ही अच्छा रहने वाला है। बाकी टेक्नो ने अपडेट्स को लेकर कोई भी प्रॉमिस नहीं किया, यहाँ पे आपको ध्यान देना चाहिए, क्योंकि एंड्रॉइड थर्टीन आएगा कि नहीं आएगा मुझे नहीं पता, कब आएगा ये भी नहीं पता। तो आप लोग अच्छे सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस के लिए आप लोग मोटोरोला की तरफ जा सकते हैं। बाकी अगर यहाँ पे बैटरी की बात की जाए तो बैटरी का साइज जो है वो टेक्नो में थोड़ा सा बड़ा दिया हुआ है, five thousand one hundred sixty M H की मिल जाती है। फोर्टी फाइव what का चार्जर जो है वो आपको इन the box में मिल जाएगा। मोटोरोला की बात करें तो यहाँ पे बैटरी का साइज तो हमको थोड़ा सा कम मिलता है, लेकिन चार्जर जो है फास्ट चार्जर हमको यहाँ पे मिल जाता है, हंड्रेड ट्वेंटी फाइव what का मिल जाता है। तो अगर आपको बैटरी बैकअप से लेना देना है तो फिर आप लोग टेक्नो की तरफ जाइए, लेकिन अगर आपको अपना फ़ोन जल्दी चार्ज कर लेना है, उससे अगर आपको मतलब है तो आप फिर आप लोग मोटोरोला की तरफ जा सकते हैं। लेकिन दोनों में चार्जर जो है वो आपको इन the box में मिल जाएगा, यहाँ पे आपको कोई भी इशू नहीं आने वाला है। इसके बाद अगर यहाँ पे बात की जाए सिक्योरिटी की, तो दोनों ही फोन्स में आपको फेस अनलॉक का ऑप्शन मिल जाता है और इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर मिल जाएगा, जो कि मेरा फेवरेट है। इसके बाद अगर यहाँ पे बात की जाए कैमरास की, तो ये काफ़ी एक इंपॉर्टेंट एक्सपेक्ट है। तो यहाँ पे टेक्नो में आपको सिक्सटी फोर मेगापिक्सल का मेन कैमरा मिल जाता है, यहाँ पे आपको R G B W sensor मिल जाता है, यानी कि रेड ग्रीन ब्लू व्हाइट वाला मिल जाएगा, जो कि यहाँ पे तीस परसेंट लाइट ज़्यादा कैप्चर करता है अंधेरे में। तो डेफिनेटली आपको इसमें नाइट शॉट काफ़ी सही होने वाले हैं। और ये आता है ओ I S के साथ में, तो यहाँ पे डेफिनेटली आपको यहाँ पे स्टेबलाइजेशन जो है वीडियोस में वो आपको काफ़ी सही मिल जाएगी। तेरह मेगापिक्सल का आपको अल्ट्रा वाइड मिल जाता है, तीसरा लेंस इसका यूजलेस है। लेकिन अगर मोटोरोला की बात करें तो यहाँ पे दो सौ मेगापिक्सल का हमको मेन कैमरा मिल जाता है, जो कि आता है ओ I S के साथ में। बाकी फिफ्टी मेगापिक्सल का हमको इसमें अल्ट्रा वाइड कैमरा मिल रहा है। और आपको ये बात पता होना चाहिए कि अल्ट्रा वाइड में जितने ज़्यादा मेगापिक्सल होते हैं उतना ही ज़्यादा बेटर वो रिजल्ट निकाल के देते हैं। अल्ट्रा वाइड कैमरे में मेगापिक्सल मैटर करते हैं, क्योंकि इसका एरिया काफ़ी बड़ा एरिया यहाँ पे कवर करता है। बाकी इसमें आपको बारह मेगापिक्सल का पोर्ट्रेट लेंस मिल जाता है, जो कि यहाँ पे जूमिंग लेंस है, जिससे आप लोग अच्छे खासे यहाँ पे जूमिंग शॉट भी ले पाएंगे। बाकी जो वीडियो शूट करने का जो ऑप्शन है टेक्नो में आपको ठीक ठाक मिलता है, फोर के वाला मिल जाएगा, लेकिन मोटोरोला में आपको यहाँ पे एट के वाली आपको यहाँ पे रिकॉर्डिंग मिल जाती है। तो अगर आपको यहाँ पे एक अच्छा कैमरे वाला अगर आपको फ़ोन चाहिए हो तो फिर आप लोग मोटोरोला की तरफ जा सकते हैं। मैंने यहाँ पे टेक्नो के फ़ोन्स मैंने यहाँ पे देखे हैं और मैंने यहाँ पे ये चीज़ मैंने इसमें यहाँ पे नोटिस करी कि टेक्नो वाले फ़ोन में आपको यहाँ पे डिटेल्स अच्छी मिल जाएंगी, शार्पनेस फोटोज़ में आपको अच्छी मिल जाती है, सब कुछ आपको अच्छा मिल जाएगा। लेकिन इनकी जो डायनेमिक रेंज है इस पर पता नहीं क्यों ये लोग काम नहीं कर पाते हैं, तो वो आपको टेक्नो वाले फ़ोन में इतनी अच्छी देखने को नहीं मिलेगी जितनी अच्छी आपको मोटोरोला वाले फ़ोन में देखने को मिल जाती है। मोटोरोला एक हार्डवेयर वाइज और प्लस यहाँ पे इनका जो ऑप्टिमाइजेशन है वो डेफिनेटली यहाँ पे टेक्नो से बेटर होने वाला है। तो फिर आप लोग कैमरे के लिए आप लोग मोटोरोला की तरफ जहाँ पे जा सकते हैं। बाकी अगर यहाँ पे सेल्फी कैमरे की बात की जाए तो आपको यहाँ पे टेक्नो में बत्तीस मेगापिक्सल की सेल्फी मिलती है, वजह के मोटोरोला में यहाँ पे एकदम लेटेस्ट सेंसर यहाँ पे यूज़ किया गया जो कि सिक्सटी मेगापिक्सल का है। बाकी इसमें वीडियो शूट करने की बात करें तो टेक्नो में आप आप लोग सिर्फ सिर्फ फुल एच डी तक ही खाली कर पाएंगे, लेकिन मोटोरोला में आपको यहाँ पे फोर के वाला ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। तो डेफिनेटली आप लोग सेल्फी कैमरे के लिए भी आप लोग मोटोरोला की तरफ जा सकते हैं। टेक्नो वाली सेल्फी मुझे ठीक लगी, लेकिन फिर भी हाँ एक ओवरऑल अगर आपको एक अच्छा कैमरे वाला अगर आपको फ़ोन चाहिए तो वो मेरे हिसाब से मोटोरोला वाला ही रहने वाला है। इसके बाद अगर यहाँ पे बात की जाए वेरिएंट और एक की, तो दोनों फ़ोन सिंगल वेरिएंट में लॉन्च किए गए हैं और टेक्नो वाला फ़ोन काफ़ी सस्ता भी है। बाकी आपको दोनों ही फ़ोन्स में L P D D R five और U F S three point one की स्टोरेज मिल जाती है, तो आपका जो फ़ोन है काफ़ी स्मूथ काम करेगा। क्योंकि जो देखिए रीड एंड राइट स्पीड जितनी ज़्यादा अच्छी होती है उतनी जल्दी ऐप ओपन क्लोज हो जाती है, तो उसमें आपको दोनों में कोई भी इशू नहीं आने वाला है। इसके बाद अगर यहाँ पे बात की जाए मेरे पॉइंट ऑफ व्यू की, तो फिर आप लोग देखिए टेक्नो की तरफ आप लोग तभी जाइए जब आपका जो बजट है वो काफ़ी कम है, आप लोग को फोर्टी थाउजेंड में ही एक अच्छा फ़ोन चाहिए हो। एक फोर्टी थाउजेंड में ही आपको फिफ्टी सिक्सटी सेवेंटी थाउजेंड वाले आपका अगर आप फीचर यहाँ पे इंजॉय करना चाहते हैं तो फिर आप लोग टेक्नो की तरफ जा सकते हैं। इसके अलावा भी यहाँ पे जो इसका बैटरी का साइज़ है वही इसका अच्छा है, लेकिन बाकी मामलों में यहाँ पे टेक्नो वाला फ़ोन मोटोरोला से पीछे हो जाता है। जैसे कि यहाँ पे मोटोरोला में हमको डिस्प्ले काफ़ी सही मिल जाता है, हालांकि दोनों का अच्छा है, लेकिन फिर भी हाँ मोटोरोला में जो ब्राइटनेस है वो अच्छी है, हंड्रेड फोर्टी फोर का एक हायर स्क्रीन रिफ्रेश रेट है। बाकी चिपसेट इसकी क्वालकॉम वाली है, सॉफ्टवेयर जो है वो बहुत ही ज़्यादा नीट एंड क्लीन, काफ़ी एक बढ़िया आपको एक्सपीरियंस प्रोवाइड करेगा। फास्ट चार्जर आपको इसमें इन the box में मिल जाता है, कैमराज इसके बेटर हैं, बाकी इसकी जो ब्रांड वैल्यू वो भी काफ़ी ज़्यादा है और डेफिनेटली इसके रेट भी थोड़े से ज़्यादा है। तो I hope कि आपके साइड हाउस क्लियर हो गए होंगे। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो एक लाइक जरूर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए अगर आप लोग मुझे सपोर्ट करना चाहते हैं।